कोरोना महामारी के बाद फिर से बुलंदियाँ हासिल करने की जद्दोजहद में लगे प्रदेश के पर्यटन उद्योग को उम्मीद है कि इस बार गर्मियों के मौसम में रिकॉर्ड पर्यटक हिमाचल पहुंचेंगे और ये उद्योग फिर से गति पकड़ेगा। हिमाचल प्रदेश पर्यटन विकास निगम के प्रबंध निदेशक अमित कश्यप का कहना है कि 30 अप्रैल तक राज्य में इस साल 55 लाख पर्यटक घूमने पहुँचे हैं और उम्मीद है कि गर्मियाँ बढ़ने से इनकी संख्या में और वृद्धि होगी। उनका कहना है कि जून महीने के लिए निगम के होटलों में 40 से 45 फीसदी बुकिंग हो चुकी है। उनका ये भी कहना है कि कोरोना महामारी के बाद पर्यटकों की संख्या बढ़ी है, लेकिन विदेशी पर्यटकों की संख्या में अपेक्षाकृत वृद्धि नहीं हुई है और इस साल अभी तक केवल 11,000 विदेशी पर्यटक ही हिमाचल पहुँचे हैं।
जो मेरे पास आंकड़े अप्रैल माह के अंत तक के हैं तो हमारे प्रदेश में लगभग जो है पचपन लाख के करीब जो है टूरिस्ट इस वर्ष में जो है आया है। ये और भी ज़्यादा हो सकता था, परंतु हाल ही में क्योंकि मौसम ने करवट बदली और काफ़ी जगह जो है हमारे जो ट्राइबल एरियाज थे वहाँ पर बर्फबारी का दौर रहा और साथ ही साथ जितने अन्य ज़िले थे यहाँ पर काफ़ी भारी मात्रा में जो है बारिश भी हुई थी और काफ़ी आपने देखा होगा ठंड भी बढ़ गई थी। इसकी वजह से जो पर्यटकों की आवाजाही है वो उस मात्रा में, उस तादाद में नहीं हो पाई जो इस इस वर्ष में जो इस महीने में जो पर्यटकों की आवाजाही होती है वो काफ़ी इस समय कम देखी गई। परंतु फिर भी मैं ये कहूँगा कि क्योंकि अब मौसम खुल गया है, पर्यटन सीजन जो है शुरू हो गया है। जो मेरे पास आंकड़े बुकिंग्स के हैं, चाहे वो प्राइवेट है चाहे वो हमारे एचपीटीडीसी के होटल्स हैं, उसने अभी जो है पिकअप करना शुरू किया है बुकिंग्स ने और जून एंड तक जो हमारी एचपीटीडीसी की जो हमारे पास आंकड़े लगभग अभी तक 40 प्रतिशत के करीब जून एंड तक की जो है हमारी बुकिंग हो रखी है। लगभग ग्यारह हजार के करीब जो है फॉरेन टूरिस्ट हमारे पास यहाँ पर आए और फॉरेन टूरिस्ट वो होता है जो हमारे जो एसपी ऑफिसेज में आके यहाँ पर जो रजिस्टर होता है, ये वो नंबर है जो हमारे हमारे पास है।
हिमाचल में हर साल लगभग पौने दो करोड़ पर्यटक घूमने पहुँचते हैं, लेकिन कोरोना के बाद इनकी संख्या में भारी गिरावट आई है। बीते साल हिमाचल में सिर्फ एक करोड़ इक्यावन लाख पर्यटक ही घूमने पहुँचे।